जय हिंद। देखिए, अगर आप लोग कम से कम क्लास टेन यानी कि मैट्रिक पास हैं और एक सरकारी जॉब पाना चाहते हैं तो आपके लिए डाक विभाग ने एक बहुत बड़ी वैकेंसी निकाली है, जिसका नोटिफिकेशन आप लोग यहां पर स्क्रीन में देख सकते हैं, जिसमें कुल मिलाकर के चौवालीस हजार दो सौ अट्ठाईस पोस्ट की वैकेंसी है। और दोस्तों, ये वैकेंसी जो है डाक विभाग के द्वारा प्रत्येक साल निकाला जाता है, लेकिन इस वर्ष इसमें जो पोस्ट है वो बहुत अधिक है। और ये कौन कौन सा पोस्ट है तो आप लोग यहाँ पर स्क्रीन में देख सकते हैं, लिखा हुआ है ब्रांच पोस्ट मास्टर यानी कि बीपीएम, इसके बाद असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर यानी कि एबीपीएम और डाक सेवक का प्रत्येक गांव देहात से लेकर के शहरों तक आप लोग पोस्ट ऑफिस देखे होंगे तो पोस्ट ऑफिस में जो ब्रांच पोस्ट मास्टर होते हैं, असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर होते हैं और जो डाक सेवक होते हैं यानी कि लेटर को जो घर घर पहुंचाते हैं, तो उसके लिए यह वैकेंसी निकला है। और दोस्तों, ये जो नोटिफिकेशन है, इस नोटिफिकेशन में पूरा डिटेल से दिया गया है कि इसमें अप्लाई कब से कब तक होगा, किस वेबसाइट पर होगा और इसमें अप्लाई करने का फी कितना लगेगा। और साथ ही साथ अगर इसमें आप लोगों का सिलेक्शन हो जाता है, मैं आप लोगों को बता दूं कि इसमें किसी तरह का कोई भी एग्जाम नहीं होता, इसका कोई भी सिलेबस नहीं होता है, सिर्फ इसमें ऑनलाइन अप्लाई कर देना। इसके बाद मैट्रिक में जो आपका मार्क्स है तो उसके आधार पर इसमें सिलेक्शन हो जाता है, मेरिट लिस्ट बनता है और इसके बाद ज्वाइनिंग लेटर जो है सेलेक्टेड कैंडिडेट के घर में पहुंच जाता है। तो दोस्तों, ये जो नोटिफिकेशन है इसमें सारे चीज दिए हुए हैं और मैं इसमें ये भी बताऊंगा कि अगर इसमें आप लोगों का सिलेक्शन हो जाता है तो इसमें आप लोगों को क्या करना होगा, इसका जॉब प्रोफाइल क्या है और साथ ही साथ इसका जो वेतनमान है सिलेक्शन होने के बाद इसमें सैलरी क्या मिलेगा। तो इन सारे चीजों को मैं आज इस वीडियो में आप लोगों को पूरा डिटेल से बताऊंगा, इसीलिए आप लोग हमारे साथ इस वीडियो में शुरू से लेकर के अंत तक बने रहिएगा। तो दोस्तों, चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और इस वैकेंसी के बारे में इस नोटिफिकेशन में जो भी महत्वपूर्ण चीज दिया गया इसे हम लोग शुरू से लेकर के लास्ट तक देखें। तो आप लोग सबसे ऊपर में देख सकते हैं लिखा हुआ है government of India, ministry of communications, department of post, यानी कि यह जो वैकेंसी है भारत सरकार के द्वारा निकाली गई है और देश भर के जितने भी स्टेट हैं यानी कि झारखंड, बिहार, उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल, केरल, कर्नाटका, महाराष्ट्र इत्यादि, तो हर स्टेट के लिए यह वैकेंसी निकाली गई है, यानी कि पूरे देश भर के कैंडिडेट इसमें अप्लाई करेंगे। लेकिन इसमें निर्धारित किया गया कि किस स्टेट में कितने सीट वैकेंट है और कितने कैंडिडेट को नियुक्त करना है। इसका दोस्तों इसमें जो अप्लाई किया जाना है तो किस वेबसाइट के माध्यम से आप लोग घर बैठे ऑनलाइन अपने मोबाइल से या फिर लैपटॉप या फिर डेस्कटॉप से अप्लाई करेंगे। तो इसमें आप लोग देख सकते हैं पोस्ट ऑफिस विभाग का जो ऑफिशियल वेबसाइट है India post G D S online dot G O V dot.
dot in. तो इसी वेबसाइट में जाकर के आप लोगों को घर बैठे अपने मोबाइल से या फिर लैपटॉप से, डेस्कटॉप से अप्लाई करना है। इसमें सिग्नेचर और फोटो इत्यादि अपलोड करना है। और मैं अभी इस वीडियो में आप लोगों को इस वेबसाइट में जा करके दिखाऊंगा कि कहां पर आप लोग अप्लाई करेंगे। इसका दोस्तों इसमें जो अप्लाई किया जाना है तो इसका डेट कब से कब तक है, यानी कि शुरुआत इसका कब से कब तक है और इसका अंतिम तिथि कब है। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं दिया हुआ है registration and submission of online application, कब से कब तक अप्लाई होगा, तो 15 जुलाई 2024 से 5 अगस्त 2024 तक। इसे आप लोग ध्यान से देखिए, 15 जुलाई 2024 से 5 अगस्त 2024 तक, जिस समय हम इस वीडियो को शूट कर रहे हैं उसी समय लगभग लगभग ये स्टार्ट हो चुका है और इसका अंतिम तिथि 5 अगस्त 2024 तक है। तो अगर आप लोग अप्लाई करना चाहते हैं तो जल्दी से जल्दी अप्लाई कर दीजिए। इसका दोस्तों अगर इसमें आप लोग अप्लाई करते हैं और किसी तरह का कोई भी गलती हो जाए तो उसमें आप लोग करेक्शन कर सकते हैं, एडिट कर सकते हैं। और उसके बारे में आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ है एडिट करेक्शन विंडो, ये जो ओपन रहेगा 6 अगस्त 2024 से 8 अगस्त 2024 तक, यानी कि 3 दिन तक समय दिया जाएगा उसमें सुधार करने के लिए। और दोस्तों इसमें जो अप्लाई किया जाएगा तो इसमें अप्लाई करने के बाद जो आप लोगों का बाकी और भी जो महत्वपूर्ण चीज दिया गया है, इसमें अगर आप लोग अप्लाई करेंगे तो इसका जॉब प्रोफाइल क्या है, तो मैं आप लोगों को बता दूं कि अगर असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मैनेजर में आपका होता है, पोस्ट मास्टर में होता है या फिर पोस्ट मास्टर के पोस्ट में होता है, तो आप लोगों को क्या करना होगा, बैंक में देखते हैं ना, बैंक मैनेजर जो काम करता है लगभग लगभग वही काम आप लोगों को करना होगा। पोस्ट ऑफिस में रह करके आप लोगों को जो है कस्टमर से पैसा लेना है, उसको जो है बैंक के जैसा जमा करना है, निकालेंगे तो फिर देना है, और अगर लेटर वगैरह आता है तो उसका हिसाब किताब रखना है। तो ये काम आप लोगों को करना होगा अगर इसमें सिलेक्शन हो गया तो। और अगर अगर हो गया आप लोगों का डाक सेवक में, तो आप लोगों को पता है कि उसमें लेटर जो है घर घर आप लोगों को बांटना होगा पोस्ट ऑफिस के लगभग 5 किलोमीटर के रेडियस में। और इसमें जो विशेष चीज है कि आप लोगों को साइकिल चलाने आना चाहिए। अगर साइकिल नहीं चला पाते हैं तो हाल फिलहाल आप लोग देख रहे हैं कि हर किसी के घर में बाइक है, तो बाइक से भी आप लोग 4-5 किलोमीटर के रेडियस में लेटर वगैरह पैसा वगैरह जो भी पोस्ट ऑफिस से आएगा तो उसको आप लोग बांट सकते हैं, यानी कि घर में रह करके इस काम को आप लोग कर सकते हैं। इसका दोस्तों अगर इसमें आप लोगों का सिलेक्शन हो जाता है तो सिलेक्शन के बाद इसमें सैलरी क्या होगा, तो सैलरी के बारे में मैं आप लोगों को बता दूं, यहाँ पर दिया गया है, आप लोग यहाँ पर देखिए सैलरी क्या होगा। तो सैलरी यहाँ पर देखिए दिया हुआ बीपीएम यानी कि ब्रांच पोस्ट में मास्टर में अगर आपका होता है सिलेक्शन तो 12,000 से लेकर के 29,380 रुपये हैं।
और वहीं पर ए बी पी एम यानी कि असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर या फिर डाक सेवक में होता है तो दस हजार से लेकर के चौबीस हजार चार सौ सत्तर रुपये सैलरी रहेगा, वेतनमान रहेगा। ये जो वेतनमान है ना अधिक है ना कम है, बीचों बीच में जरूर है। और इसमें जो विशेष है कि यह जो काम करेंगे तो आपके घर के अगल बगल के पोस्ट ऑफिस में आपका नियुक्ति होगा, वहीं पर आप लोगों को जॉब मिलेगा। तो इसे आप लोग आसानी से कर सकते हैं। और इसके बाद दोस्तों इसमें जो अप्लाई आप लोग करेंगे तो अप्लाई करने का जो डे एज है, एज लिमिट क्या है, आपका उम्र कितना होना चाहिए, तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं आ, मिनिमम एज जो है 18 साल होना चाहिए, कम से कम आपका उम्र कितना होना चाहिए, 18 साल होना चाहिए, और अधिक से अधिक 40 साल होना चाहिए। और वहीं पर अगर आप लोग एस टी, एस सी या ओ बी सी हैं तो उसमें और भी छूट है, उसके बारे में आप लोग यहाँ पर नीचे देख सकते हैं कि किसका कितना छूट है। तो यहाँ देखिए दिया हुआ है, तो यहाँ पर देखिए एससी और एसटी अगर हैं तो 5 साल और छूट है, यानी कि 45 साल तक भर सकते हैं। ओबीसी हैं तो 3 साल छूट है, यानी कि 43 साल के उम्र तक इसमें भर सकते हैं। और इसके बाद दोस्तों ये जो वैकेंसी है तो इस वैकेंसी में जब आप लोग अप्लाई करेंगे तो अप्लाई करने के बाद इसमें जो विशेष चीज है, हम लोग अभी देख रहे थे कि इसमें सिलेक्शन मैट्रिक के नंबर के आधार पर होगा, मैट्रिक में जो आपका मार्क्स है उसके आधार पर होगा। तो उसमें आप लोगों का इंग्लिश और साथ ही साथ मैथ, ये दो सब्जेक्ट होना चाहिए क्लास 10 में। अधिकतर स्टूडेंट का इंग्लिश और मैथ रहता ही है, तो आप लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं, इसमें किसी तरह का कोई टेंशन नहीं है। और इसके बाद इसमें जो आप लोग अप्लाई करेंगे तो अप्लाई जो वेबसाइट के माध्यम से करना है, चलिए हम लोग उस वेबसाइट में घुसते हैं और देखते हैं जिसमें जो अप्लाई होगा। तो ये देखिए, ये आपका ऑफिशियल वेबसाइट था और इस वेबसाइट में हम लोग जाएं तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं ये जो ऑनलाइन करना है उसका ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पर आ चुका है। इसको जब हम लोग क्लिक करें तो इस तरह से देखिए ये खुल चुका है। और यहाँ पर आप लोग जाएंगे तो नोटिफिकेशन यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं और यहाँ पर किस स्टेट के लिए कितना सीट वैकेंट है वो भी हम लोग देख सकते हैं। तो चलिए हम लोग देखते हैं कि किस स्टेट के लिए कितने सीट वैकेंट हैं। तो इसको जब हम लोग क्लिक करते हैं तो क्लिक करने के बाद वो जो डाउनलोड होना शुरू हो गया है। आ, आप लोग आ, थोड़ा लेट लगेगा। देखिए किस स्टेट के लिए कितना पोस्ट है, तो आप लोग यहाँ पर शुरू से देख सकते हैं दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है। तो यहाँ पर आप लोग देखिए यहाँ पर दिया हुआ है सबसे ऊपर में आप लोग देखिए यहाँ दिया हुआ है आंध्र प्रदेश, आसाम, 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 बिहार, छत्तीसगढ़, दिल्ली, गुजरात, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, झारखंड। तो देखिए पूरा दिया हुआ है। और इसमें एक चीज विशेष है कि अगर आप लोग झारखंड में नौकरी पाना चाहते हैं तो हिंदी जानना होगा। आ, पूरा स्टेट के बारे में दिया गया है कि किस स्टेट के लिए कौन सा भाषा निर्धारित किया गया है। चूंकि इसमें जो काम होता है तो गांव देहात या फिर पब्लिक से जुड़ा हुआ है, इसीलिए उस क्षेत्र का भाषा आपको जानना जरूरी है। और इसमें सीट भी दिया हुआ है कि किस स्टेट के लिए कितना सीट है, अनरिजर्व के लिए कितना, ओबीसी के लिए कितना, एससी के लिए कितना, एसटी के लिए कितना, पूरा डिटेल से दिया गया है। तो दोस्तों ये जो वैकेंसी है आप लोगों के लिए जीवन दान साबित हो सकता है। इसमें अप्लाई करके बैठ जाइए, अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है ज्वाइनिंग लेटर आ जाएगा। इसके बाद आपकी इच्छा पर निर्भर है कि इसमें आप ज्वाइन करते हैं या फिर नहीं करते हैं। तो इस तरह से इस वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया कि भारत में जो ये नई वैकेंसी आई है 44,228 पोस्ट का, तो ये आ चुकी है और इसमें आप लोग जल्दी से जल्दी अप्लाई कर दीजिए। अगर आपका सिलेक्शन हो गया तो एक सरकारी जॉब पाने का जो सपना है वो साकार हो सकता है। तो दोस्तों ठीक इसी तरह से आपको इसी तरह का वीडियो देखना है तो इसके लिए आप लोग इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके इसके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके रख लीजिए, ताकि मैं जब भी इस तरह का वीडियो डालूं तो उसका नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच जाए और आप लोगों को उससे फायदा हो। तो फिर से मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय झारखंड, जोहार झारखंड, थैंक यू।